Hello dear students, welcome to your online class for subject English. In English, today's video we will discuss chapter number 12, The Milkman's Cow. Okay, आज की वीडियो में हम chapter number 12 Milkman's Cow discuss करेंगे। एक छोटी सी स्टोरी है। Okay, so now let's start. The milkman's cow was in a bad mood. जो मिल्कमैन की गाय थी वो बहुत ही बुरे मूड में थी। It sat in the middle of the road and refuse to move. उसने क्या किया, वो रोड के बीचों बीच जाकर बैठ गई और वहाँ से बिल्कुल भी नहीं हिली। ठीक है। The milkman begged the cow to get up. जो मिल्कमैन था उसने बहुत कोशिश की गाय को उठाने की। The children are waiting for their milk to help them grow strong. जो मिल्कमैन के बच्चे थे वो दूध का इंतज़ार कर रहे थे ताकि वो दूध पी के बड़े हों और मजबूत बने। Please get up, he pleaded. वो कहता है प्लीज़ उठ जाओ। He pulled and tugged and prayed. वो उस गाय को खींचने की कोशिश करता है, उठाने की कोशिश करता है। But the cow was not going anywhere that day. But वो जो गाय थी वो वहाँ से बिल्कुल भी कहीं नहीं हिलती है। Along came a policeman, his buttons and buckles gleaming bright. तभी वहाँ से एक पुलिसमैन आ रहा होता है जिसके जो बटन हैं और मूछें हैं वो बहुत ज़्यादा चमक रही होती हैं। हम he said, twirling his long musket. The policeman and the milkman pulled and tugged and prayed. जो पुलिसमैन था और मिल्कमैन था दोनों ने बहुत कोशिश की उस गाय को वहाँ से हटाने की। But the cow was not going anywhere that day. पर वो काउ जो गाय थी वहाँ से बिल्कुल भी नहीं हिली। Along came a grocer with bags of potatoes and peas. तभी वहाँ से एक ग्रॉसर आता है। ग्रॉसर बोलते हैं सब्जी बेचने वाले को, ठीक है, जिसके पास आलू और मटर का बैग होता है। He said, I'll move this cow with the greatest of ease. वो कहता है मैं इस गाय को यहाँ से आसानी से हटा दूंगा। The grocer, the policeman and the milkman pulled and tugged and prayed. फिर वो तीनों के तीनों, जो सब्जी बेचने वाला था, पुलिसमैन था और मिल्कमैन था, वो तीनों के तीनों उस गाय को वहाँ से उठाने की कोशिश करते हैं। But the cow was not going anywhere that day. पर वो जो गाय थी वहाँ से बिल्कुल भी नहीं जाती है। Along came a wrestler, his muscles gleaming in the sun. तभी वहाँ से एक जो पहलवान होता है वो आता है, ठीक है, उसकी जो मसल्स थी, उसकी जो बॉडी थी वो सूरज की रोशनी से बहुत ही ज़्यादा चमक रही थी। He said, I have the strength of ten horses, so this should be fun. वो कहता है कि मेरे पास क्या है, दस घोड़ों की ताकत है, तो मेरे लिए तो ये बहुत ही छोटा सा काम है, ठीक है।
The wrestler, the grocer, the policeman and the milkman pulled and tugged and prayed. फिर वो चारों के चारों गाय को वहाँ से उठाने की कोशिश में लग जाते हैं। ठीक है। But the cow was not going anywhere that day. पर वो जो गाय थी वो उस दिन वहाँ से बिल्कुल भी नहीं हिलती है। Along came the ice cream man jingling his cart. तभी वहाँ से एक आइसक्रीम बेचने वाला आता है अपने कार्ट के साथ। Cool down, cool down, it can't be too hard. जब आइसक्रीम मैन वहाँ पे आता है तो वो कहता है कि आराम से काम लो, ये इतना मुश्किल काम नहीं है। The ice cream man, the wrestler, the grocer, the policeman and the फिर वो सभी मिलके उस गाय को वहाँ से उठाने की कोशिश करते हैं, पर वो गाय फिर भी वहाँ से बिल्कुल भी नहीं हिलती है। तभी वहाँ पे क्या होता है, एक छोटा सा बच्चा आता है, ठीक है। And cows eat grass, he held out a sheaf of tasty grain. The cow began to chew. वो बच्चा क्या करता है, उस गाय को थोड़ी सी हरी घास खिलाना शुरू करता है और वो गाय धीरे धीरे उस घास को चबाने लग जाती है। He slowly led her to the side for he knew what to do. फिर वो क्या करती है, धीरे धीरे वहाँ से हिलने की कोशिश करती है। The grocer clapped, the policeman twirled his stick in joy. फिर जो ग्रॉसर होता है, सब्जी बेचने वाला होता है, वो उस बच्चे के लिए तालियाँ बजाता है। जो पुलिसमैन होता है वो अपनी स्टिक यानी कि जो पुलिस की जो छड़ी होती है उसको नीचे ज़मीन पे मारता है। The wrestler green, जो रेसलर होता है वो अपनी बॉडी को बिल्कुल अच्छे से दिखाता है। The ice cream man whooped at the cleverness of the boy. और जो आइसक्रीम मैन होता है वो उस बच्चे की जो चतुरता थी उस पर बहुत ही ज़्यादा खुशी जाहिर करता है। The milkman happily chattered his pail, being kind and loving is best, for force and strength can fail. फिर वो क्या कहते हैं कि हमें क्या करना चाहिए, किसी भी काम को करने के लिए हमें प्यार से उस काम को करना चाहिए, वो ही अच्छा होता है, ठीक है। अगर हम किसी के काम को करने में अपना बल का प्रयोग करेंगे, अपनी ताकत का प्रयोग करेंगे, तो वो काम कभी भी सफल नहीं होता है, ठीक है। सो ये स्टोरी थी the milkman's cow. Okay, I hope you like it. तो चलिए अब हम इस चैप्टर के न्यू वर्ड्स देखते हैं। इसमें सबसे फर्स्ट है मिल्कमैन। मिल्कमैन मीन्स दूध बेचने वाला। मूड, मूड मीन्स मन। मिडल, मिडल मीन्स बीच में। रिफ्यूज्ड, रिफ्यूज्ड मीन्स मना करना।
Policeman, policeman means police वाला। ग्रॉसर, ग्रॉसर मीन्स किराने वाला। रेसलर, रेसलर मीन्स पहलवान। Ice cream, ice cream means ice cream. Prayed, prayed means प्रार्थना की। ओके, सो ये थे इस चैप्टर के new words. I hope you like it. Okay, thank you. Have a great day.